साथियों जब इस प्रकार के इंफस्रेक्टर से देश को इतना फाइदा हो रहा है तो सवाल ये भी उड़ता है कि आखिर इसमें इतनी देरी क्यों हुई ये प्रोजेक्ट 2014 से पहले जो सरकार थी उसकी कारे संस्कृति का जीता जागता प्रमार है साल 2006 में इस प्रोजेक्ट को मंजुरी दी गई थी उसके बाद ये सिर्फ कागजों और फाइलों में ही बनता रहा केंद्र को राज्जों के साथ जिस गंबीरता से बात्तित करनी चाहिए थी जिस अर्जंसी से समबाद होना चाहिए था वो किया ही नहीं गया नतीजा ये हुआ कि काम अटक गया लटक गया भटक गया सिती ये थी कि साल 2014 तक एक किलोमेटर ट्रेक भी नहीं बीचा गया एक किलोमेटर भी नहीं जो इसके लिए पैसा भी स्विक्रुथ हुआ था वो सही तरीके से खर्च नहीं हो पाया साथियों 2014 में सरकार बनने के बाद इस प्रोजेक्ट के लिए फिर से फाइलों को खंगाला गया अधिकारियों को नए सिरे से आगे बढ़ने के लिए कहां गया तो बजेट करीब करीब ग्यारा गुना यानि पैतालीस हजार करोड पे से अधिक बढ़ गया प्रगती की बैटकों मैं मैंने खुद इसकी मोनिटिरिंग की इससे जुडे स्टेक होल्डर से समबाद किया समिख्षा की केंद्र सरकार ने राज्य सरकारों से भी संपर्ग बढ़ाया उन्हें प्रेरीत प्रोथ्षाहित किया हम नई टक्नलोजी भी लाएगे इसी का प्रड़ाम है कि करीब ग्यारा सो किलोमेटर काम अगले कुछ महिनों में पूरा हो जाएगा सोचिए आठ साल में एक भी किलोमेटर नहीं और छे साथ साल में ग्यारा सो किलोमेटर भाविय और बहनों इन्फा स्ट्रक्चर पर राजनितिक उदासिंता का नुक्षान सिरफ फ्रेट कोरिडोर को ही नहीं पूठाना पड़ा है पूरे रेलिवे से जुड़ा सिस्टिम ही इसका बहुत बड़ा बुक्त भोगी रहा है पहले फोकस ट्रेनों की संख्या बढ़ाने पर रहता था ताकि चुनाओं में उसका लाब मिल सके लेकिन जिस पत्रियों पर ट्रेन को चलाना था उन पर निवेशी नहीं किया जाता था रेल नेटवर्क के आदुनी करण को लेकर वो गंबीरता ही नहीं थी हमारी ट्रेनों की स्पीड बहुत कम थी और पूरा नेटवर्क जान लेवा मानव रहीत फाटकों से भरा हुआ था साथियों हमने 2014 के बाद इस कार्यशली को बढ़ला इस सोच को बढ़ला अलग से रेल बजेट की विवस्ता को खत्म करते हुए हमने एलान करके भूल जाने वाली राजनीतु को बदला हमने रेल ट्रेक पर निवेश्ट हिया रेलिवे नेट्वर्क को हजारों मानव रहीत पाटकों से मुक्त किया रेलिवे ट्रेक को तेज गती से चलने वाली ट्रेनों के लिए तयार किया रेलिवे नेटवर्क के चौड़ी करण और बिज़ी करण दोरों पर फोकस किया आज बंदे भारत एक्सप्रेस जैसी सेमी हाइस्पीट ट्रेन भी चल रही है और भारतिय रेल पहले से कहीं अधिक सुर्वचित भी हुई है